BC के बाद jobs के लिए easily apply कैसे किया जाए, BC की पढ़ाई के दौरान अच्छी companies में internship करने का मौका कैसे मिलेगा, आगे आने वाले career के लिए profile building अच्छे से कैसे करें, ताकि companies आपके technical skills को फटाफट से देख पाए और आपको approach कर पाए for better job opportunities, फिर चाहे आप students हो या फिर working professionals, आपके ये फाइदे मन हो सकता है BCA students के लिए, तो इस बार हम लेके आगे हैं BCA Fundraise by Sunstone पे आप सभी के लिए ये वीडियो जिसमें हम जानेगे benefits of LinkedIn for college students, सब्सक्राइब करनेगे, तो आप सभी मुझे अपना एक super senior समझ सकते हैं, तो अगर आप चैनल पर नए हैं, तो चैनल को subscribe करने, अगर आपको वीडियो पसंद आता है, तो उसे like और share करना बिलकुल ना भूले, तो बिना किस देरी के start करते हैं आज किस बहुत ही interesting वीडियो को. LinkedIn professionals और students का एक बहुत बड़ा network platform है, एक online platform है, जहां पर professionals और students connected है, जहां पर वो एक दूसरे से working से related या फिर professionals से related बात कर सकते हैं, एक दूसरे से connect कर सकते हैं. तो LinkedIn जैसे platform पे college day से ही profile build करने के क्या-क्या फायदे हैं, आइए उन्हें detail में समझ लेते हैं. तो सबसे पहला फायदा जो college students के लिए LinkedIn पे रहने वाला है, वो है internships. यहां पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि LinkedIn पे बहुत सारी companies, बहुत सारी startups, even की government organizations भी listed होती है. तो यहां पे time to time various internship opportunities निकालती रहती हैं, जिनको आप चेक कर सकते हैं, और अपने skill set और अपने requirement के हिसाब से उनके लिए apply कर सकते हैं LinkedIn पे. तो यहां पे profile build करने का सबसे अच्छा फायदा students के लिए यह है, कि यहां पे आपको बहुत सारी internship opportunities मिलती हैं. internships आपको कई तरीके की मिल सकती है, online internships हो गया, offline internships, यानि कि आप company में जाके, खुद से hands-on experience करके चीजों को सीखते हैं, आपको stipend मिल सकता है, यानि कि paid internships, unpaid internships भी हो सकती है, लेकिन वहां पे आपको बहुत सारी चीजे सीखने को मिलेगी, आपका experience बढ़ेगा, तो ऐसी बहु देंगी, तो second, बहुत ही important फाइदा LinkedIn का है, jobs के लिए apply करना, या अपने आपको बताना चाहूंगा, कि LinkedIn पे job से related, बहुत सारी openings, organization time to time निकालती रहती हैं, तो आप उनको check कर सकते हैं, उनके लिए apply कर सकते हैं, उनसे लिए जो employees हैं, उनने personally text कर सकते हैं, अगर आपको skill set है, उस profile के according हुआ, तो definitely वो आपको approach करते हैं, और आपको jobs मिल सकती है, as a fresher, तो यहाँ पर मैं आपसे कहूंगा, कि जो भी profile आप अपना LinkedIn पे बनाते हैं, उसे बहुत ही crisp, बहुत ही अच्छा रखें, सारे skills को वहाँ पे अच्छे से mention करें, और अपना resume या फिर CV है, वो approach कर पाएं, third important benefit जो LinkedIn का है, वो है profile building, यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूंगा, कि LinkedIn पे जो आप profile बनाते हो, वो काम करता है as a virtual resume, यानि कि employees उसको देख सकते हैं, और उसके हिसाब से आपको approach कर सकते हैं, as a virtual resume में, जब भी आपका कोई experience बढ़ता है, आप नए technical skillsets gain करते हो, तो आप उसको वहाँ पे update कर सकते हैं, आपकी जो achievements है, projects है, hobbies है, interest है, सभी वहाँ पे time to time update कर सकते हैं, ताकि आपके skill state के according, आपकी जो relevant employees है, वो आपको approach कर सके हैं, fourth important benefit LinkedIn का है networking, यहाँ पे मैं आपको पताना चाहूंगा, आप different working professionals, different companies, different domain के लोगों के साथ, different technologies के experienced professionals के साथ connections बना सकते हैं, वो आपको follow कर सकते हैं, आप उनको follow कर सकते हैं, different communities और groups का आप हिसा बन सकते हो, वहाँ से आप बहुत सारी learning ले सकते हो, certifications के बारे में पता कर सकते हो, यानि कि आपका एक बहुत अच्छा professional network बिल्ड हो सकता है LinkedIn पे over the period of time, इससे सबसे जादा फाइदा यह ह होता है कि जितना बड़ा आपका network होता है, अगर आपको future में job को switch करना है, तो आप इस network को explore कर सकते हो, और easily job switch कर सकते हो, fifth important benefit है LinkedIn का LinkedIn learning, LinkedIn learning की मदद से आप कई online classes, कई tutorials, कई professional courses को access कर सकते हो, कई latest technologies के बारे में जान सकते हो, certifications के बारे में जान सकते हो, और उन्हें सीख सकते ह और अपने LinkedIn profile को strong बना सकते हो, और जैसा कि आप सभी को पता है कि corporate world में अगर आपको जाना है, jobs पा नहीं है, तो आपको लगातार learn करते रहना पड़ेगा, अपने आपको update करते रहना पड़ेगा, और certifications भी यहाँ पर बहुत important role play करती है, आपको upgrade करने में, sixth important फायदा जो क और strong बनाता है as a student, और आप jobs के लिए जादा recommend किये जाते हो, employees द्वारा, और last में जान लेते हैं, कुछ other benefits के बारे में, सबसे पहला है resume building, यानि कि जो LinkedIn का आपका profile है, वो एक पूरे resume की तरह है, इसे आप export कर सकते हो, और कभी भी किसी employer के साथ share करना है, तो उस resume को as a word file, as a 7 benefits आप सभी को बता दिये हैं, तो I hope आपने इनको अच्छे से note कर लिया होगा, और ज़रूर आप अपना एक profile LinkedIn पे आजी बनाएंगे, और सभी details जो सभी skills आपने सीखे हैं, वहाँ पे update करेंगे, और time to time जैसे career में आप आगे बढ़ते हैं, इसे update करते रहेंगे, ये आपक झाली होगा, आपको बनाएंगे, अजय को आपको जलिए जाएंगे, और जाप झाली होगा!